Hi all NDS friends, how to do grape juice fast at home and get good result of health के मेरे इसके पहले के वीडियो लेक्चर के बाद बहुत साधक मित्रों के सवाल थे कि प्रतीक भाई आप एक ऐसा वीडियो बनाए जिसमें आप ग्रेप जूस फास्ट की Recipe बनाए और हमारे क्वेश्चंस के जवाब भी दे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं यही प्रयोग करने जा रहा हूं। आपको एक तरफ प्रैक्टिकली ग्रेप जूस कैसे बनाएंगे उसकी Recipe बताऊंगा और आपके जो सवाल आए उसके जवाब भी दूंगा। दोस्तों एक सवाल था कि कौन सी ग्रेप्स अच्छी रहती है, काली द्राक्ष या ग्रीन ग्रेप्स। दोस्तों कोई भी ग्रेप्स यूज करे कोई प्रॉब्लम नहीं, जो आपको अवेलेबल हो इजीली वो यूज कर सकते हो। आज के इस वीडियो में मैं आपको काली द्राक्ष के प्रयोग से ग्रेप जूस बना के बताऊंगा। एक सवाल था कि कौन सा जूसर अच्छा है। दोस्तों मैं ग्रेप जूस का फास्ट करने के लिए जो जूस बनाता हूं उसमें ये बताया हुआ स्लो जूसर का प्रयोग करता हूं। दोस्तों मेरा स्लो जूसर प्रेमसन्स कंपनी का है जो मैंने अमेज़न से ऑनलाइन मंगाया था तीन साल पहले। इसकी कीमत छह हजार रुपया उस वक्त थी। मार्केट में ऐसे बहुत सारे अन्य मिक्सर मिलते हैं जैसे ह्यूरोम, कुविंग्स, एवरीडे, पैनासोनिक और अन्य बहुत सारी कंपनियां। कीमत पाँच हजार से बीस हजार रुपया। हर कंपनी की अलग-अलग फैसिलिटीज और खासियत होती है। दोस्तों ग्रेप जूस बनाना बहुत आसान है। सिंपली आप अच्छी सी ग्रेप्स ले आइए, उसको साफ और स्वच्छ पानी में तीन से चार बार बराबर धोइए ताकि उसमें लगे पेस्टिसाइड निकल जाए। आपका स्लो जूसर चालू करे और उसमें ग्रेप्स डालना शुरू करे। एक तरफ से एकदम ताज़ा कुदरती मज़ेदार ग्रेप जूस निकलना चालू हो जाएगा और दूसरी तरफ से एक ग्रेप्स के पल्प निकलेंगे। ये देखो, ये जो दिखता है वो ग्रेप्स का पल्प दिख रहा है और एक तरफ से ग्रेप जूस निकल रहा है। दोस्तों स्लो जूसर इस्तेमाल करने का फायदा ये है कि इसमें बहुत ही कम पल्प निकलता है और ज़्यादा क्वांटिटी में अपना ग्रेप जूस मिलता है। दूसरा फायदा ये है कि ये जो स्लो जूसर है उसको कोल्ड प्रेस जूसर भी बोलते हैं। तो कोल्ड प्रेस जूसर में क्या होता है, मस्केटिंग होता है, मतलब ग्रास जो ग्रेप्स रहती है उसको दबा के उसका जूस निकालते हैं, तो उसमें कोई हीट जनरेट नहीं होती है। तो द्राक्ष में जो न्यूट्रिशंस रहते हैं वो ऐसे के ऐसे रहते हैं। ज़्यादा क्वांटिटी में न्यू जूस और न्यूट्रिशन से भरा जूस इस स्लो जूसर की मदद से हम प्राप्त कर सकते हैं और बहुत कम क्वांटिटी में पल्प निकलने के कारण अच्छी क्वांटिटी में हमको जूस मिलता है। आज मैं आपको बता रहा हूं वो काली द्राक्ष का जूस है। अगर आपके पास काली द्राक्ष नहीं है, ग्रीन द्राक्ष है, तो आप उसका प्रयोग भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोनों द्राक्ष के जूस एक समान परिणाम देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुदरत ने बनाई हुई हर चीज अच्छी है, चाहे काली द्राक्ष यूज करो, लाल द्राक्ष यूज करो या ग्रीन द्राक्ष यूज करो, कोई प्रॉब्लम नहीं। कुछ लोगों के ऐसे भी सवाल थे कि प्रतीक भाई क्या हम ग्रीन, अ, ग्रेप जूस फास्ट करते हैं तो पानी पी सकते हैं? दोस्तों अव्वल तो अगर आप ग्रेप जूस पियोगे तो पानी की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आप 12 बजे के बाद ग्रेप जूस पी-, अ, पीने के बाद आप दिन में कभी भी पानी का प्रयोग कर सकते हो। कुछ लोगों का ये भी क्वेश्चन था कितनी क्वांटिटी में ग्रेप जूस लेना चाहिए। दोस्तों ये क्वांटिटी अपने शरीर के हिसाब से होती है, कोई फिक्स माप नहीं होता है। मेरे हिसाब से दिन के 3 या 4 ग्लास प्रयोग करके आपको काफ़ी अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। अगर किसी को ज़्यादा भूख लगती है, ज़्यादा क्वांटिटी लेता है तो भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रिंसिपल ये होना चाहिए जब आपको भूख या प्यास लगे तभी आपको ये ग्रेप जूस का प्रयोग करना चाहिए। एक क्वेश्चन और भी था कि ग्रेप जूस के दरमियान फास्टिंग जब करते हैं तब क्या द्राक्ष खा सकते हैं? देखो अगर जूस फास्ट करते हो तो द्राक्ष न खाए तो ज़्यादा अच्छा है, ताकि अपने को सिर्फ जूस का पाचन करने का काम शरीर को रहे और जूस फास्ट के पूरे के पूरे परिणाम मिले। बराबर, ये एक क्वेश्चन का जवाब था। एक क्वेश्चन ऐसा भी था कि अ, प्रतीक भाई अगर ग्रेप जूस फास्ट करते हैं उसमें क्या हम ग्रीन जूस ले सकते हैं? दोस्तों मेरे हिसाब से अगर ग्रेप जूस फास्ट करते हैं तो ग्रीन जूस का कोई जरूरत नहीं है। ऐसे हम नॉर्मल NDS लाइफ में डेली ग्रीन जूस प्रयोग करते ही है। तो अगर आप ग्रेप जूस फास्ट पे जाते हो और ये 5 या 6 दिन सिर्फ ग्रेप्स पे निकालते हो तो फायदा ये होगा कि शरीर एक आहार में रहेगा और एक ही आहार को पचाएगा, तो ज़्यादा फायदा होगा। ये देखो दोस्तों, ये मेरा पूरा जो, अ, जूस का ग्लास है वो भर गया है पूरा का पूरा। इससे आराम से 4 से 5 ग्लास जूस निकलेगा और बहुत ही कम क्वांटिटी में पल्प निकला है। नेचुरल न्यूट्रिशन से भरा, ताज़ा, स्वादिष्ट, पौष्टिक और बहुत ही बढ़िया ये जूस रहता है। अगर मेरा बस चले और 12 मास अगर जो ग्रेप्स मिलती रहे तो मैं 12 मास यही जूस पीता रहूं, इतना मुझे अच्छा लगता है। और दोस्तों दूसरी बात एक ये भी है कि जो मज़ा नेचुरल चीज़ में है, ताज़ी चीज़ में है, वो कोई भी अन्य चीज़ में नहीं है। कुछ लोगों के सवाल थे कि प्रतीक भाई हम आंवला पाउडर या ग्रीन जूस पाउडर या सरगवा का पान का पाउडर या हृदय अमृत पाउडर या डायबिटीज़ कवात पाउडर, ऐसे तरह तरह के पाउडर मिलते हैं, उनका प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अव्वल तो चीज़ ये है कि कोई पाउडर का इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं है। जब कुदरत ने हमें इतनी सारी बढ़िया कुदरती चीज़ दी है, अब उसका जूस बनाइए ना। डेली आप आराम से 5 या 7 मिनट में कोई भी जूस बना सकते हैं। ये देखिए मैंने सिर्फ 5 मिनट में आपके सामने बातें करते करते ग्रेप जूस बना लिया। जरूरत है प्लानिंग करने की। अगर आप पहले से घर में ग्रेप्स ले आते हो, ग्रीन सब्जी ले आते हो, पालक ले आते हो, दूधी ले आते हो, गाजर ले आते हो, टमाटर ले आते हो, बहुत सारी चीज़ें, पेठा ले आते हो, कोई भी चीज़ आप घर पे रखते हो उसको जूसर में डालो, 2 मिनट में जूस। कितने सारे फ्रूट्स है, ऑरेंज है, पाइनएप्पल है, संतरे है, आप सफरजन है, सेब है, आप किसी भी चीज़ का प्रयोग करके बना सकते हो। ये देखो आपके सामने ये चार ग्लास जूस तैयार हो गया, जिसको आप आराम से घर के चार सदस्य पी के उसका मजा ले सकते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि अगर ये ग्रेप जूस फास्ट पूरे फैमिली मेंबर एक साथ करें तो बहुत मजा आता है, बहुत मजा आता है। हमको ऐसा लगेगा कि हम एक साथ जुड़े हुए हैं। ये जब जूस फास्ट करते हैं तब हम कुदरत से जुड़ जाते हैं, परमात्मा से जुड़ जाते हैं। शरीर एक आनंद आनंद का प्रयोग में डूब जाता है, इतना मजा आता है कि क्या बताऊं। लेकिन जब यही चीज़ आप कोई पाउडर का इस्तेमाल करके करते हो तो आपको वो परिणाम नहीं मिलते जो आपको चाहिए। तो मैं हमेशा से लोगों को कहता हूं कि अगर आपको स्वस्थ परिणाम चाहिए, अच्छे परिणाम चाहिए, तो आप कुदरती चीज़ों का प्रयोग करें, बिना डरे, बिना घबराए, क्योंकि जो मज़ा कुदरती चीज़ इस्तेमाल करने में आता है उसके परिणाम मिलते हैं, वो आर्टिफिशियल चीज़ों में नहीं मिलते। दोस्तों, पाउडर सूखी चीज़ होती है, उसमें कोई पानी नहीं होता है। चौहान साहब ये कहते हैं आप ऐसी चीज़ का प्रयोग करो जिसमें पानी ज़्यादा हो। चौहान साहब तो ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल करने भी मना करते हैं, ऐसा बोलते हैं कि आप ड्राई फ्रूट को भी पानी में भिगो के यूज़ करो। तो ये खुद की चॉइस पे आधार रखता है कि उसको क्या चूज करना है। लेकिन अगर आप मुझे पूछते हो तो मैं हमेशा ताजी, नेचुरल, ओरिजिनल, सीजनल और अवेलेबल चीज़ का प्रयोग करने का आपको सलाह दूंगा और आशा रखूंगा कि मेरे वीडियो से आपको ग-, ग्रेप जूस फास्ट कैसे बनाएंगे, ग्रेप जूस कैसे बनाएंगे और फास्ट कैसे करेंगे उसका आइडिया आ गया होगा। दोस्तों, हमको अपने बच्चों में भी यही आदत डालनी है ताकि वो आगे जाके एक हेल्दी लाइफ स्टाइल जी सके। धन्यवाद मेरे साथ।